नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। banka जिले के amarpur थाना क्षेत्र में बेखौफ अपराधियों ने दिन दहाड़े लूट की घटना को अंजाम देते हुए पुलिस प्रशासन को खुलेआम चुनौती दे दिया है। मामले को लेकर पीड़ित राहुल कुमार ने बताया कि amarpur बाजार स्थित अपने आवास से रुपया लेकर शाहपुर चौक स्थित सीएसपी केंद्र जा रहा था। इसी बीच katoriya गांव के समीप एलन कॉलेज के पास दो बाइक पर सवार 5 अपराधियों ने रास्ता रोककर बाइक गिरा दिया एवं हथियार सटाते हुए पास से रखे बैग लेकर फरार हो गए। बैग में 95,000 नगद, एक लैपटॉप, एक मोबाइल व जरूरी कागजात थे। पीड़ित ने बताया कि अपराधी अपने चेहरे को तौलिया से ढक लिया था। एक बाइक सवार शाहपुर की ओर भाग गए, जबकि दूसरा बाइक सवार amarpur की ओर फरार हो गए। पीड़ित युवक ने थाने से न्याय की गुहार लगाई है। मामले को गंभीरता से लेते हुए थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने त्वरित कार्रवाई करते हुए पूछताछ के लिए दो संदिग्ध लोगों को हिरासत में लिया है। थानाध्यक्ष ने बताया कि बहुत जल्द लूटकांड में शामिल अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
सीएसपी अपना तो आगे में देखे देखो मोटरसाइकिल लगा के खड़ा था। उसके बाद जैसे अचानक आगे से ऐसे गाड़ी को घुमा के आगे में सटा दिया। उसके बाद बोला कि पैसा दो, बैग दो।
amarpur थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय जहां एक तरफ एलन कॉलेज के समीप सीएसपी संचालक से छीनाताई मामले का उद्भेदन करने में जुटे हुए थे, तो वहीं दूसरी तरफ अज्ञात अपराधियों ने amarpur शहर के बैंक रोड स्थित आलू गोदाम को अपना निशाना बनाते हुए रुपये से भरा बक्सा लेकर फरार हो गए। मामले को लेकर आलू गोदाम के पीड़ित दुकानदार सियाराम महतो ने बताया कि संध्या करीब 3:45 पर शौच करने गोदाम के पीछे गया था। जब शौच कर वापस गोदाम में आया तो दुकान में रखी रुपये से भरा बक्सा गायब हो चुका था। इन्होंने बताया कि बक्से में करीब 1.5 लाख नकद व जरूरी कागजात थे। मौके पर पड़ोस के दुकानदारों ने बताया कि दो युवकों को बक्सा लेकर बस स्टैंड की ओर बाइक से जाते हुए देखा है। जब तक पीड़ित दुकानदार बस स्टैंड की ओर गए तब तक लुटेरे फरार हो चुके थे। पीड़ित दुकानदार ने घटना की जानकारी थाने में दिया। सूचना मिलते ही थाने में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक अरुण कुमार, नंदलाल राम पुलिस बलों के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की छानबीन करते हुए पीड़ित दुकानदार के बयान को कलमबद्ध किया। बता दें, बुधवार की सुबह करीब 10 बजे katoriya गांव स्थित एलन कॉलेज के समीप अपराधियों ने हथियार के बल पर सीएसपी संचालक से 95,000 नकदी समेत लैपटॉप एवं एक मोबाइल लूटकर फरार हो गए थे। मामले को लेकर थाना अध्यक्ष ने बताया कि जल्द ही लूटकांड में शामिल अपराधी सलाखों के पीछे होंगे। घटना के बाद पूरे दुकानदारों में दहशत का माहौल देखा गया। amarpur banka मुख्य पथ पर विश्वभर चक गांव के समीप स्थित बैरियर के पास हाईवा की चपेट में आने से हाईवा के खलासी बुरी तरह से जख्मी हो गए। मौके पर गश्ती कर रहे amarpur थाने में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक खुर्शीद आलम ने गंभीर स्थिति में जख्मी को इलाज के लिए रेफर अस्पताल लेकर आए, जहां डॉक्टर मुकेश कुमार ने जख्मी banka जिले के Barahat गांव निवासी गुड्डू कुमार का प्राथमिक उपचार कर गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए मायगंज भागलपुर रेफर कर दिया। अस्पताल परिसर में जख्मी ने बताया कि Barahat से हाईवा लेकर amarpur होते हुए संग्रामपुर जा रहे थे। 9 एंट्री में विश्वम्भर चक गांव के समीप स्थित बैरियर पर वाहन रोक दिया। तभी मैं वाहन से नीचे उतरकर वाहन को पीछे करवाने लगा। इसी दौरान मैं वाहन के नीचे दब गया। मौके पर डॉक्टरों ने जख्मी की स्थिति चिंताजनक बताई है। banka जिले के katoriya थाना क्षेत्र के जमदाहा पंचायत अंतर्गत जमदाहा हरिजन टोला में गुरुवार को आधा दर्जन युवकों ने शराब के नशे में धुत होकर एक अधेड़ के साथ मारपीट करने का मामला सामने आया है। घटना के संबंध में katoriya थाना में दिए गए आवेदन में गांव के ही सुमन दास, छोटू दास, विजेंद्र दास, सुलेखा देवी एवं घनेश्वर दास के पुत्र के विरुद्ध कार्रवाई की गुहार लगाई है। दिए गए आवेदन में बताया है कि सुबह सभी नामजद अभियुक्त मेरे घर में आकर शराब के नशे में धुत होकर गाली गलौज करने लगे। जब उसका विरोध किया तो मारपीट कर सर फोड़ दिया और धमकी देते हुए कहा कि अगर हम लोगों के विरुद्ध थाने में आवेदन दिया तो पूरे परिवार को जान से मार देंगे। परिजनों के सहयोग से जख्मी को katoriya रेफरल अस्पताल पहुंचाया। इस घटना को लेकर पूरे परिवार में दहशत का माहौल है। katoriya पुलिस मामले की छानबीन कर कार्रवाई का आश्वासन दिया है।
काहे मारलको बोले?
मार झगड़ा भाइमे होलै, हम गेलियै बचाय लए। हमे बचाय लए गेलियै, ओकरामे हमरो मारलकै। दू तीन छौड़ा भिड़ी गेलै, कहलियै हमर भायके मारिए देबै। ओकरामे हमरो सड़ाके लाठी देलकै बीचो माथामे देखै।
अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का, लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह है, अगर आपने अब तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर आप Facebook पर हमारा न्यूज़ देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लें। तो फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।